नमस्कार दोस्तों, लॉकडाउन की ताज़ा खबर में आपका स्वागत है। आप सभी जानते हैं इस चैनल से आपको एकदम सटीक जानकारी मिलती है, वो भी लॉकडाउन और कोरोना अपडेट के साथ। दरअसल दोस्तों, एक आदेश आया है जो विवाह, बारात और शादी से संबंधित है, इसमें शामिल होने वाले लोगों से संबंधित है। इसके बारे में जान लेते हैं क्योंकि ये जानना बहुत ही ज़रूरी है। आप सभी जानते हैं इस चैनल से प्रत्येक ज़िले के लॉकडाउन से संबंधित और हर क्षेत्र से संबंधित जो खबर है आप तक सबसे पहले पहुँच रही हैं। आप किस ज़िले से हैं कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। आपके ज़िले से संबंधित लॉकडाउन और कोविड नाइन्टीन की अपडेटेड न्यूज़ आपको सबसे पहले इसी चैनल के माध्यम से ज़रूर मिलेगी। दोस्तों, ये जो खबर आई है ये दौसा ज़िले से आई है, इसके बारे में जान लेते हैं। यदि आपके घर में शादी है या फिर आप किसी नज़दीकी रिश्तेदार के यहाँ शादी समारोह में शामिल होने जा रहे हैं तो ये खबर आपके लिए काफ़ी अहम है। वैसे तो कोरोना काल में होने वाली शादियों के लिए सरकार नियम के अनुसार मेहमानों की संख्या पचास तय है। पचास ही है दोस्तों, किसी यानी कि एक अफवाह भी फैल रही हुई है कि पाँच लोग ही शामिल होंगे, जो कि पूरी तरह झूठ है। मैं आपको बता रहा हूँ, इस चैनल से जो भी जानकारी मिलेगी सटीक मिलेगी। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। पचास ही है, संख्या में कोई कमी नहीं की गई है। लेकिन दौसा जिला कलेक्टर ने इसके साथ ही कोरोना वैक्सीनेशन अपना एक आदेश और जोड़ दिया है। लिहाजा किसी भी शादी समारोह में जाने से पहले दौसा कलेक्टर का ये आदेश जरूर पढ़ लेना। चौबीस अप्रैल को जिला कलेक्टर की ओर से जारी किया गया यह आदेश जिले भर में चर्चा का विषय बना हुआ है। दरअसल दौसा जिला कलेक्टर यानी कि पीयूष समारिया ने जिले के सभी उपखंड अधिकारियों को यह आदेश जारी किए हैं कि इसमें कहा गया है कि शादी की अनुमति देते समय इस बात का भी ध्यान रखा जाए कि उस समारोह में शामिल होने वाले 45 वर्ष से अधिक उम्र के व्यक्ति कोरोना वैक्सीन की पहली डोज लगवाए हुए होने चाहिए। ध्यान रखना, 45 साल से अधिक उम्र के व्यक्ति यदि बिना कोरोना वैक्सीन के उस यानी कि शादी समारोह में शामिल होंगे तो आपके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। आदेश जारी होने के बाद जिन घरों में शादी समारोह हैं उनके यहाँ हड़कंप मचा हुआ है। जिनके घरों में शादियां हैं वो लोग वैक्सीन लगवाने में लगे हुए हैं। इसके साथ ही वे अपने परिचितों और रिश्तेदारों से भी इस बात का आग्रह कर रहे हैं कि वे शादी में आए आए लेकिन वैक्सीन लगवा कर ही आएँ। आगे हम इसके बारे में आपको और विस्तार से बताएंगे, साथ में उस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को भी बताएंगे क्योंकि पूर्ण सत्यता की न्यूज़ यहाँ पर दी जाती है। कलेक्टर के इस आदेश के बाद उपखंड अधिकारी भी शादी समारोह के आयोजकों से इस बारे में शपथ पत्र ले रहे हैं। यहाँ फिर उन्हें आदेश की पालना के लिए पाबंद किया जा रहा है। शादी के लिए अनुमति देने के साथ ही उनसे कहा जा रहा है कि शादी में 45 साल से ज़्यादा उम्र के किसी उसी मेहमान को शामिल करें जो कोरोना वैक्सीन की पहली डोज लगवा चुका है। वैक्सीनेशन सेंटर पर भीड़ उमड़ने लगी। जैसे ही कलेक्टर ने शादी समारोह में भाग लेने वालों के लिए वैक्सीन की अनिवार्यता लागू की, वैसे ही वैक्सीनेशन सेंटर पर भीड़ उमड़ने लगी। जिन घरों में शादियां हैं या फिर जिनके नज़दीकी रिश्तेदार के यहाँ शादी है, वे वैक्सीनेशन सेंटर पर पहुंच रहे हैं और वैक्सीन लगवा रहे हैं। वैक्सीन लगवाने वालों से जब पूछा गया कि काफ़ी दिनों से वैक्सीनेशन का कार्यक्रम चल रहा है, ऐसे में इतने दिनों बाद वैक्सीन क्यों लगवा रहे हैं, तो सभी ने जिला कलेक्टर के आदेश का हवाला दिया है। और दोस्तों ये है वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन, आप देख सकते हैं कार्यालय कलेक्टर एवं जिला मजिस्ट्रेट दौसा के द्वारा ये जो आदेश है वो जारी कर रखा है। इसी कारण सभी लोग विवाह शादी समारोह, ये जो आदेश है बड़ा चर्चा का विषय बन चुका है। बने रहिए इसी चैनल के साथ, हर जिले की खबर सबसे पहले आपके पास।